वैसे ज़्यादातर ऐसा होता नहीं है, बट कई बार ऐसा हो जाता है कि जब भी हम Trust Wallet को रिकवर करते हैं सो हमारी जो होल्डिंग्स है वो गायब हो जाती है, यानी कि हमारा जो बैलेंस है वो हमको जीरो शो होता है। ऐसा क्यों होता है और आप कैसे आपकी जो होल्डिंग्स है उनको वापस से रिकवर कर सकते हैं अकाउंट रिकवर करने के बाद। यानी कि आपने आपकी जो प्राइवेट की है वो इम्पोर्ट की, आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली रिकवर हो गया, लेकिन आपकी जो होल्डिंग्स है वो आपको जीरो दिखाई दे रही है। जैसे आप यहाँ देखेंगे कि मेरे वॉलेट में सारी होल्डिंग्स मुझे जीरो दिखाई दे रही है। ये एक मेरा डेमो अकाउंट है, बट मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि अगर आपकी होल्डिंग्स है और आपको नहीं पता कि कौन कौन से कॉइन मेरे पास थे, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमको नहीं पता रहता, कुछ छोटे कॉइन्स भी रहते हैं, दो तीन कॉइन के ध्यान होंगे कि हाँ ये ये है, तो हम वो तो अनेबल कर सकते हैं होल्डिंग्स को, लेकिन जिनका पता ही नहीं है उनको हम कैसे यहाँ पे ऐड कर सकते हैं Trust Wallet में, वो इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में जानेंगे। सो दो स्टेप है आपकी जो होल्डिंग्स है उनको वापस से रिकवर करने के। तो सबसे पहला और सिंपल सा है, आप जैसे ही Trust Wallet के एप्लीकेशन को ओपन करेंगे आपका जो वॉलेट है वो ओपन हो जाएगा। फर्स्ट लुक कुछ ऐसा दिखेगा। अब आपके पास फर्स्ट ऑप्शन में भी दो ऑप्शन है, क्या है? तो ऊपर आप देखेंगे आपको दो डॉट मिल रहे हैं, या फिर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे सो एड टोकन्स का आपको एक ऑप्शन मिलेगा। दोनों में से आप किसी भी ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल दो डॉट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। दो डॉट पे मैंने जैसे ही क्लिक किया कुछ इस प्रकार का पेज मेरे सामने निकल के आया। अब यहाँ पे आपको वो कॉइन सर्च करना है जो आपके वॉलेट में ऑलरेडी था। देखिए यहाँ पे जैसे ये टिक मार्क लगी हुई है, आप देख रहे होंगे यहाँ पे टिक मार्क लगी हुई है, तो आपका जो कॉइन है ना उसके टिक मार्क डिसेबल होंगे, इसी वजह से जो आपका मेन बैलेंस है उसमें वो शो नहीं हो रहा है। सो कई बार क्या होता है जब भी हम वॉलेट को रिकवर करते हैं ना वो रीसेट हो जाता है। रीसेट मतलब जैसे हम नया अकाउंट बनाते हैं ना तो गिने चुने जो तीन चार कॉइन है ना वही दिखाता है, जैसे बिटकॉइन हो गया, इथेरियम हो गया, बीएनबी हो गया, मोस्टली ये तीन चार ही आते हैं। डॉज कॉइन भी दिखाता है आई थिंक, और जो Trust Wallet का टी डब्ल्यू टी इनका खुद का जो नेटिव टोकन है वो दिखाता है कभी कभी। सो कई बार ऐसा हो जाता है रिकवर करने के बाद कि जो टिक है ना वो ऑफ हो जाते हैं, तो आप इनको अनेबल करेंगे, डन कर लेंगे एंड रिफ्रेश करेंगे, जो भी आपकी होल्डिंग्स होगी ना वो आपको दिखाई देंगी। अब मान लीजिए जो मैंने स्टेप बताया वो आपने फॉलो किए, आपको पता थे वो कॉइन तो आ गए, लेकिन जो नहीं पता वो कॉइन्स कैसे आपको लाने हैं, या फिर आपका एक भी कॉइन नहीं आया क्योंकि आपके ऐसे कॉइन्स थे जिनके बारे में आपको पता ही नहीं है। अब यहाँ पे ना कुछ बेसिक बातें हैं वो आपको समझनी है। सबसे पहले सबसे पहले आपको ये मेक श्योर करना है कि आपके पास जो भी कॉइन की होल्डिंग थी वो कौन से नेटवर्क पे होल्डिंग थी, यानी कि वो कौन से ब्लॉकचेन को सपोर्ट कर रहा था और आपने कौन से नेटवर्क पे उस कॉइन को होल्ड किया था। सेकंड, आपको ये पता चल जाता है कि हाँ मैंने ये जो टोकन है एक्स वाई जेड वो रखा था और ये बाइनेंस स्मार्ट चेन पे मैंने रखा था, यानी कि बी पी ट्वेंटी पे, लेकिन आपको लगता है कि नहीं, फॉर एग्जाम्पल शिबा इनू था और शिबा इनू आपने जो इथेरियम है उसके नेटवर्क पे आपने होल्ड किया था, यानी कि ई आर सी ट्वेंटी पे। अब यहाँ पे देखिए दो स्टेप आपको फॉलो करने पड़ेंगे अगर अलग अलग नेटवर्क पे आपके जो कॉइन्स है वो हैं और आपको नहीं पता और देखना है तो। सबसे पहले स्टेप है Trust Wallet में ऊपर आपको जो दो डॉट दिखाई दे रहे हैं वहां क्लिक करेंगे, सर्च करेंगे B N B smart chain and tick अगर आपका बंद है तो चालू कर लेंगे। चालू करने के बाद में वापस से सर्च करेंगे इथेरियम। इथेरियम सर्च करने के बाद में टिक है बंद आपका तो उसको चालू कर लेंगे, चालू है तो चालू रहने दे, डन कर ले। अब आपको होम स्क्रीन पे दोनों जो कॉइन्स है वो दिखाई देंगे, जो बी एन बी है वो भी दिखाई देगा एंड इथेरियम है वो भी दिखाई देगा। अब यहाँ पे दोनों में सेम सा ही प्रोसेस है, ज्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड है नहीं। तो मैं एक एक करके दोनों आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। उसके बाद में इस पे क्लिक करेंगे, उसके बाद में रिसीव पे क्लिक करेंगे। रिसीव पे क्लिक करने के बाद में ये जो एड्रेस आपको दिखाई दे रहा है ना, ये आप कॉपी कर लेंगे। उसके बाद में आप क्या करेंगे, क्रोम ब्राउजर में आएंगे। सो आपको क्या करना है, आपके क्रोम ब्राउजर में आएंगे एंड बी एस सी स्कैन आप सर्च करेंगे। फर्स्ट आपको लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे। उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना होगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, जो आप एड्रेस कॉपी करके लाए थे ना वो आप यहाँ पे डालेंगे। डालने के बाद में आपको यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट कीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको एक टोकन्स का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको ये जो टिक मार्क दिख रहा है इस पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे सो आपकी जो भी होल्डिंग्स होंगी ना वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। जैसे वन इंच में है, सेफ मून में है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और भी बहुत सारी हैं, टूटी फ्रूटी भी है, और भी कुछ जो स्कैम टोकन्स हैं वो भी यहाँ पे है। लेकिन मेरे यहाँ पे जो होल्डिंग्स है उसमें क्या दिखा रहा है, सिर्फ यहाँ पे मुझे जो दिखा रहा है वो यहाँ पे बीएनबी दिखा रहा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं दिखा रहा। अब आपको क्या करना है, वापस से Trust Wallet में आना है, वापस से यहाँ पे दो डॉट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो भी कॉइन है आपका वो सर्च कर लेना है। जैसे मैं मेरा यहाँ पे वन इंच सर्च कर लेता हूँ। ओके, वन लिखते ही यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे जैसे मैंने वन इंच तो सर्च कर लिया, लेकिन फॉर एग्जाम्पल कि वन इंच मेरा कौन सा नेटवर्क पे रखा हुआ था, भाई ई आर सी ट्वेंटी पे रखा हुआ था, बी पी ट्वेंटी पे। तो आपका जो भी कॉइन या टोकन है ना, तो आपको भी ये पता करना है कि भाई वो कौन से पे रखा हुआ था। फॉर एग्जाम्पल मैं दोनों ही टिक चालू कर लेता हूँ, जहां तक मुझे पता है बी पी ट्वेंटी पे होगा। मैं डन पे क्लिक कर देता हूँ, रिफ्रेश कर लेता हूँ। सो दोनों ही यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। जैसे कि मैं पहला यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। सो पहला यहाँ पे है बी पी ट्वेंटी, हाँ यहाँ पे एक अप्रूव हुआ है। सो आप यहाँ देखेंगे जीरो पॉइंट जीरो जीरो जो भी है सेवन थ्री फोर सेवन के समथिंग है। यहाँ पे मैं वापस आऊँ तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इतना ही है और जो भी लाइव प्राइस है वो दिखा रहा है। एंड यहाँ पे बी पी ट्वेंटी वाले पे मेरा ट्रांजेक्शन हुआ था एंड यहाँ पे जो सेकंड है वो इथेरियम वाला है। सो यहाँ पे कोई भी मेरा ट्रांजेक्शन नहीं हुआ है। सो कुछ इस प्रकार से आप जो भी आपके पास होल्डिंग्स है ना उनको आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अगेन यहाँ पे जैसे मान लीजिए और कोई कॉइन है, जैसे सेफ मून है, सो यहाँ पे जो सेफ मून है वो मैं सर्च कर सकता हूँ। सो वापस से आऊंगा यहाँ पे Trust Wallet पे दो यहाँ पे जो टिक है उस पे क्लिक करूंगा एंड यहाँ पे जो सेफ मून है उसका शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे लिख देता हूँ। यहाँ पे जो सेफ मून है सिंपली वो आ चुका है। सो यहाँ पे मैं इसको चालू कर लेता हूँ, डन पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ। सो कुछ इस प्रकार से आपको जो होल्डिंग्स Trust Wallet में नहीं दिखाई देती है वो आप अपनी जो होल्डिंग्स है उनको यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। बहुत ही ईजी सा है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। आपको यहाँ पे जो इथेरियम है उस पर क्लिक करना है। इथेरियम पे क्लिक करने के बाद में रिसीव पे क्लिक करना है। रिसीव पे क्लिक करने के बाद में जो भी एड्रेस आपको दिखाई दे रहा है इसको कॉपी कर लेना है। उसके बाद में आपको क्रोम ब्राउजर में सर्च करना है ईथर स्कैन डॉट आई ओ या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करेंगे। उसके बाद में आप जो एड्रेस कॉपी करके लाए थे उसको आप यहाँ पे डालेंगे, यानी कि पेस्ट करेंगे, सर्च के बटन पे क्लिक करेंगे। जो भी होल्डिंग्स आपके पास अवेलेबल होंगी वो ओवरव्यू में आपको दिखाई देंगी। अगर आपको दिखाई देती हैं तो वो होल्डिंग्स को आप सेम टू सेम जैसे मैंने बीएनबी के केस में आपको अनेबल करके बताया था वैसे ही आप सर्च कर करके अनेबल कर लेंगे। अगर आपको ये स्टेप फॉलो करने में कोई भी समस्या आ रही है, कोई भी कंफ्यूजन है, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर उस एरर का या उस समस्या का आप समाधान पा सकते हैं इंस्टाग्राम पे मैसेज करके। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक मिल जाएंगे। ध्यान रखिए कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक से ही मुझे फॉलो करें और मैसेज करें, पता चले कि कहीं और ही आप चले जाएं। इस बात का खासकर ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आप ऐसे ही और वीडियो देखना चाहते हैं Trust Wallet से रिलेटेड, सो आपको Trust Wallet के प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए एंड ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं मिलता हूं आप सभी को एक और ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग वीडियो में।